नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. 2024 के लोकसभा चुनाव में तीन चरणों का चुनाव गुजरते गुजरते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुकम्मल तौर पर congress की पिच पर आ चुके हैं, rahulgandhi की पिच पर आ चुके हैं और सैम पित्रोदा को मुद्दा बनाने के चक्कर में उनकी हालत यह हो गई है कि शेम शेम हो गया है। जिन उद्योगपतियों का नाम लेने से वो कतराते थे, जिन उद्योगपतियों का हिसाब देने से वो कतराते थे, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बावजूद जिस भारतीय जनता पार्टी ने बचाव किया गौतम अडानी का, कोई जांच नहीं होने दी, जेपीसी की मांग उठाई गई congress पार्टी की तरफ से और पूरे विपक्ष की तरफ से, लेकिन जेपीसी ऑर्डर नहीं किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज मुंह खोलकर अंबानी और अडानी का नाम ले रहे हैं।
क्या सौदा हुआ है? आपने रातों रात अब अंबानी, अडानी इनको गाली देना बंद कर दिया।
और न केवल अंबानी और अडानी का नाम ले रहे हैं, बल्कि ये कह रहे हैं कि क्या वो बोरियों में पैसा भर के टेम्पो से congress के मुख्यालय तक पहुंचा रहे हैं।
क्या टेम्पो भर करके नोटे congress के लिए पहुंची है क्या? क्या सौदा हुआ है? आपने रातों रात अब अंबानी, अडानी इनको गाली देना बंद कर दिया। जरूर दाल में कुछ काला है।
यह क्या दिखाता है? यह दिखाता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने ऊपर नियंत्रण खो चुके हैं, अपनी भाषा के ऊपर नियंत्रण खो चुके हैं, अपनी भंगिमाओं पर नियंत्रण खो चुके हैं। या फिर आप ये कह सकते हैं कि नरेंद्र मोदी अपनी स्क्रिप्ट से बाहर जाकर बोलने लगे हैं और ये हताशा का परिचायक है, ये निराशा का परिचायक है और ये दिखाता है कि तीन चरणों का चुनाव गुजरते गुजरते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को नजर आने लगा है कि हालात उतने चमकीले नहीं हैं जितना वो देश को दिखाना चाहते हैं। वह खुद ही अपनी गारंटी पर यकीन नहीं कर पा रहे हैं। नरेंद्र मोदी खुद ही मोदी की गारंटी है, इस पर भरोसा नहीं कर पा रहे हैं, वो भरोसा नहीं कर पा रहे हैं। और गौर कीजिए, वो एक के बाद एक लगातार अपने मुद्दे छोड़ते चले गए। वो किसी भी तरीके से अपनी गारंटी की बात नहीं करना चाहते, वो किसी भी तरीके से अब की बार 400 पार की बात नहीं करना चाहते। वो विकास रथ निकाला था उन्होंने, वो विकास कहां चला गया? वो किसी भी मुद्दे की बात नहीं कर रहे हैं। और priyankagandhi यहां तक आ गई हैं कि वो खुलेआम सीधे तौर पर नरेंद्र मोदी को कायर बता रही हैं। शब्द का इस्तेमाल किया कायर। अब गौर कीजिए कि rahulgandhi ने डरपोक कहा और कहा कि आप डर गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को डरपोक कहा और priyankagandhi ने कायर कहा। ये दोनों बयान जरा सुन लीजिए और फिर आगे बढ़ते हैं और फिर समझने की कोशिश करते हैं कि तीन चरणों के चुनाव के बाद नरेंद्र मोदी की स्थिति कैसे डगमगाती हुई नजर आ रही है।
सबसे बड़ा कायर इस देश में इस देश का प्रधानमंत्री है, जान लो ये बात।
नमस्कार मोदी जी, थोड़ा सा घबराए गए क्या?
तो ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ congress पार्टी और खासकर priyankagandhi, rahulgandhi और malikaarjunkharge खुलकर मैदान में आ चुके हैं। वो चुनाव को एंजॉय करने लगे हैं। वो एक विमर्श की तरफ चुनाव को ले जाना चाहते हैं। वो पूरे नैरेटिव को जरूरी सवालों की तरफ मोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। महंगाई की बात कर रहे हैं, वो बेरोजगारी की बात कर रहे हैं, वो लोगों में भुखमरी की बात कर रहे हैं, वो प्रेस फ्रीडम इंडेक्स की बात कर रहे हैं, वो बात कर रहे हैं, अ, यूनाइटेड नेशंस के तमाम सूचकांकों की, वो हंगर इंडेक्स की बात कर रहे हैं और कहीं भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इन सवालों का जवाब नहीं दे रहे हैं। और आज हालत ये हो गई है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर ऑस्ट्रेलिया के अखबारों में खबरें छप रही हैं कि ये प्रज्वल रेवन्ना को बचाने वाले प्रधानमंत्री हैं। तो ये सारी चीजें जिस तरफ इशारा कर रही हैं वो बड़ा गौर करने वाली बात है, क्योंकि लालू यादव का एक बयान जो तीसरे चरण के चुनाव के बाद आया वो बड़ा महत्वपूर्ण है। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कोढ़ में खाज शब्द का इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा कि तीन चरणों के चुनाव, तीसरा चरण जो था वो भाजपा के लिए कोढ़ में खाज की तरफ है। अब दूसरी तरफ मीडिया की हालत देखिए। rahulgandhi ने साफ-साफ कहा कि मोदी डर गए हैं क्या, और ये जो काले धन वाली बात कर रहे हैं, ऑटो से पहुंचाने वाली, तो आपका पर्सनल एक्सपीरियंस है क्या? आपने सुना होगा, नहीं सुना तो सुन लीजिए।
घबराइए मत मोदी जी। और आपको ये भी मालूम कि ये टेम्पो में पैसा देते हैं, क्या ये आपका पर्सनल एक्सपीरियंस है क्या?
अब ये जो बयान है यह कहीं भी मीडिया में नहीं आता। अखबारों की हेडलाइन मैंने देखने की कोशिश की, कम से कम सात आठ अखबारों की, कहीं भी ये नहीं लिखा हुआ है कि rahulgandhi ने कहा मोदी डर गए। लीड तो कहीं बनाई ही नहीं rahulgandhi के जवाब को, और कहीं भी ये नहीं लिखा कि अडानी और अंबानी पर काले धन से रिश्ते होने का इल्जाम लगाया है खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, और कहा है कि नोट जो है वो बोरों में भरकर ऑटो से पहुंचाया जा रहा है क्या? ये एक प्रधानमंत्री कह रहा है और ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ा इल्जाम है। और इसके जवाब में rahulgandhi ने कहा कि आप डर गए हैं क्या? और priyankagandhi कहती है कि ये प्रधानमंत्री कायर है जो मुद्दों से भाग रहा है।
सबसे बड़ा कायर इस देश में इस देश का प्रधानमंत्री है, जान लो ये बात।
नमस्कार मोदी जी, थोड़ा सा घबरा गए क्या?
तो नरेंद्र मोदी ऐसा नहीं है कि अचानक ये बयान उनकी जुबान से निकल गया, नहीं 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 नहीं, नरेंद्र मोदी कोई अनाड़ी नेता नहीं है, वो जानते हैं कि कब क्या बोलना है और कितना बोलना है। लेकिन अब वो देख रहे हैं कि किसी भी तरीके से चुनाव को पटरी पर लाना है, किसी भी तरीके से हिंदू मुसलमान पर इसको अगर ले जा पाए तो शायद हालात कुछ संभल जाएं, क्योंकि ये बात अब जमीनी तौर पर पहुंचा दी है इंडिया गठबंधन ने, विपक्ष के बाकी नेताओं ने, ममता बनर्जी ने, कम्युनिस्ट पार्टियों ने, उधर स्टालिन ने, कि नरेंद्र मोदी कॉन्स्टिट्यूशन को तबाह बर्बाद कर देंगे अगर ये तीसरी बार सत्ता में आ गए तो। और मोदी, शाह, नड्डा, rajnathsingh हर जगह सफाई देते घूम रहे हैं कि नहीं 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 नहीं, नहीं हम कॉन्स्टिट्यूशन को खत्म नहीं करेंगे। अब मैंने शुरू में कहा था कि congress की पिच पर खेल रही है भारतीय जनता पार्टी, यही congress की पिच है कि congress ने कहा कॉन्स्टिट्यूशन खत्म कर देंगे और पूरी भाजपा मोदी, शाह, नड्डा समेत कहने लगी कि नहीं हम कॉन्स्टिट्यूशन खत्म नहीं करेंगे। congress और इंडिया गठबंधन ने कहा कि आरक्षण खत्म करेंगे, ये पिछड़ों का, दलितों का आरक्षण, उस पर इन्होंने टकटकी लगा के रखा हुआ है। इनके कई नेताओं ने कहा कि हम संविधान बदलेंगे, आरक्षण को हम रिवाइज करेंगे। फिर मोदी, शाह, नड्डा आ गए, नहीं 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 आरक्षण खत्म नहीं करेंगे। पलटवार करने की कोशिश की कि मुझे 400 इसलिए चाहिए ताकि हम आरक्षण बचा सकें। ये बात पहुंचा नहीं पाए नरेंद्र मोदी। जमीन पर पहुंची ये बात कि मोदी और भारतीय जनता पार्टी की निगाह जो है वो दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों के आरक्षण पर लगी हुई है। और मोदी ने एक फर्जी नैरेटिव गढ़ने की कोशिश की कि ये आरक्षण को धार्मिक आधार पर बांटेंगे, जबकि गुजरात का एग्जाम्पल कुछ और कहता है। खुद नरेंद्र मोदी ने 2022 के चुनाव में कहा था कि हमने तो गुजरात में मुसलमानों को आरक्षण दिया और उन्होंने जो है इसका क्रेडिट लेने की कोशिश की। तो जमीन पर जो बात पहुंच रही है वो ये कि नरेंद्र मोदी एक लफ्फाज नेता है और अब चूंकि उनका चुनाव पटरी से उतर रहा है तो वो किसी भी जरूरी मुद्दे की बात नहीं करना चाहते। वो न बेरोजगारी की बात करना चाहते हैं, न वो भ्रष्टाचार की बात करते हैं। इलेक्टोरल बॉन्ड साढ़े छह हजार करोड़ रुपए से ज्यादा की वसूली के इल्जाम है भारतीय जनता पार्टी पर और नरेंद्र मोदी पर, और वो 10 करोड़, 20 करोड़, 30 करोड़ की बात करते हैं। वो साढ़े छह हजार करोड़ जिसके साफ लिंक्स दिखते हैं कि पहले पैसा आया फिर ठेका दिया गया, पहले ठेका दिया गया और फिर भाजपा को इलेक्टोरल बॉन्ड्स का पैसा गया। जिन कंपनियों ने कोविशील्ड बनाई, उन कंपनियों ने भी जमकर चंदा दिया। हालांकि कोविशील्ड की कहानी अपने आप में एक अलग कहानी है। एस्ट्राजेनेका ने वो जो वैक्सीन है वो यूरोप के तमाम बाजारों से वापस ले, भारत में अभी तक ऐसा कोई ऐलान नहीं हुआ, वो एक अलग कहानी है। लेकिन जो पैसा कंपनियों का गया, मांस, एक खास किस्म का मांस निर्यात करने वाली कंपनियां जिसका अक्सर जिक्र करती है भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिसको पिंक रिवॉल्यूशन कहते हैं, उन कंपनियों तक ने पैसा पहुंचाया। तो नरेंद्र मोदी एक लड़खड़ाए हुए नेता की तरह बिहेव कर रहे हैं। उनका पूरा आत्मविश्वास सिरे से गायब है, उनके चेहरे की चमक गायब है, नूर गायब है। वो जो बोल रहे हैं उसमें वो बार-बार फिसलते चले जा रहे हैं। वो हिंदू मुसलमान की बात अब खुलकर करने लगे हैं और ये बात धरातल पर पहुंची है कि नरेंद्र मोदी जो है अब वो जरूरी मुद्दों, वो देश को यकीनी नहीं दिला पा रहे हैं कि वो आएंगे तो बेरोजगारी खत्म करेंगे, वो यकीनी नहीं दिला पा रहे हैं कि वो आएंगे तो महंगाई खत्म, क्योंकि 10 साल का जो उनका मौका था वो उन्होंने पूरे तरीके से बर्बाद कर दिया। उन्होंने 370 में बर्बाद किया, उन्होंने सी एन आर सी में बर्बाद किया, उन्होंने ट्रिपल तलाक में बर्बाद किया। बिल्कुल नरेंद्र मोदी जो हैं वो फेल रहे आर्थिक मोर्चे पर, वो नौजवानों को नौकरी देने में नाकाम रहे, वो कारोबारियों का धंधा बढ़ाने में, जो rahulgandhi कह रहे हैं और जो झूठ बोला है नरेंद्र मोदी ने, साफ-साफ झूठ बोला है कि rahulgandhi नाम नहीं लेते, जबकि कई बार नाम लिया है, दर्जनों बार इन कारोबारियों का।
मोदी की सरकार बनानी है, मोदी और अदानी जी की, या फिर किसानों की बनानी है, गरीबों की बनानी है। हिंदुस्तान का धन लेकर इन्होंने 22 लोगों के जेब में डाला, अदानी, अंबानी, इन लोगों के जेब में। किसान का कर्जा माफ होता है, कहते हैं देखो बिगाड़ दिया किसानों को। अदानी को लाखों करोड़ रुपए दिया जाता है, वो नहीं बिगड़ता। देश के सारे एयरपोर्ट, डिफेंस इंडस्ट्री, सारी की सारी इन्होंने एक व्यक्ति को पकड़ा दी। अदानी जैसे लोग हैं जिनकी आंख आपकी जमीन पर, आपके जंगल पर और आपके जल पर है, और ये नरेंद्र मोदी जी के खास मित्र हैं।
तो प्रधानमंत्री को जब झूठ बोलना पड़े, खुलेआम डंके की चोट पर झूठ बोलना पड़े, तो यह नहीं माना जा सकता कि प्रधानमंत्री को पता नहीं है कि वो झूठ बोल रहे हैं। वो जानबूझकर झूठ बोल रहे थे, लेकिन इस झूठ के अलावा उनके पास कोई रास्ता बचा नहीं है। इसीलिए वो मंगलसूत्र पर झूठ बोलते हैं, वो एक्सरे पर झूठ बोलते हैं, वो अंबानी अडानी का नाम लेने पर झूठ बोलते हैं। तो लगातार झूठ के दलदल में धंसे हुए प्रधानमंत्री देश को यकीन दिलाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, वो खुद को यकीन दिलाने की कोशिश कर रहे हैं असल में कि अभी भी वो मैदान में हैं, लेकिन वो महसूस कर रहे हैं कि दरअसल वो मैदान से लगातार बाहर होते चले जा रहे हैं। और अगर कोई बहुत बड़ा चमत्कार नहीं हुआ, कोई जादू मंत्र टोना नहीं हुआ, तो नरेंद्र मोदी के हाथ से चुनाव लगातार फिसलता चला जा रहा है।
लेकिन अभी चार चरणों के चुनाव बचे हुए हैं और आधा ही चुनाव हुआ है, आधा से थोड़ा ज्यादा, अभी आधा चुनाव बचा हुआ है। तो बहुत सारी चीजें नरेंद्र मोदी अगर चाहें और कोशिश करें तो हो सकता है कि जनता को विश्वास में ले लें, लेकिन यह बड़ा मुश्किल लग रहा है क्योंकि जिस तरीके की उनकी भाषा हो गई है वो प्रधानमंत्री की गरिमा की तो बात ही नहीं करना चाहता, पूरा देश ही नहीं करना चाहता, क्योंकि ये पूरे देश में समझ बन चुकी है कि नरेंद्र मोदी का प्रधानमंत्री पद की गरिमा से कोई लेना देना नहीं है। वो किसी भी तरीके से सत्ता से चिपके रहना चाहते हैं और इसके लिए वो जित-, जितना भी गड्ढे में गिरना पड़े, जितना भी पाताल में धंसना पड़े, उन्हें कोई गुरेज नहीं है। लेकिन जो रीड बिटवीन द लाइंस है वो ये है, दो रेखाओं के बीच की जो समझ है वो ये है कि नरेंद्र मोदी, पहले क्या होता था, नरेंद्र मोदी नैरेटिव बनाते थे और congress पीछा करती थी, विपक्ष के नेता पीछा करते थे, जवाब देते फिरते थे। इस बार क्या हो रहा है और अब साफ तौर पर हो रहा है कि विपक्ष नैरेटिव बना रहा है, विपक्ष मुद्दे उछाल रहा है और प्रधानमंत्री नरेंद्र, नरेंद्र मोदी उसका पीछा कर रहे हैं, उसका जवाब देने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये जो दो चीजें हैं, इसके बीच की जो दीवार है, उस दीवार से अगर आप चुनाव को देखने की कोशिश करें, पढ़ने की कोशिश करें, जनता के मन को समझने की कोशिश करें, तो इसका जवाब आपको नरेंद्र मोदी की हताशा में मिलेगा, नरेंद्र मोदी की निराशा में मिलेगा और नरेंद्र मोदी की भाषा में मिलेगा। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ट्विटर हैंडल हमारा है Article19 अंडरस्कोर इंडिया और मेरा ट्विटर हैंडल नवीन जर्नलिस्ट। नमस्कार।